हेलो नमस्कार फ्रेंड्स, आज हम स्टार्ट करेंगे power point. So power point start करने से पहले मैं आपको ये बताऊंगा कि power point को अगर आपने डायरेक्ट कमांड्स के साथ ओपन करना हो तो हम power point को डायरेक्ट कमांड्स के साथ कैसे ओपन करते हैं। सिमिलर वैसे ही जैसे अगर आपने एम एस वर्ड को ओपन करना हो तो एम एस वर्ड को ओपन करने के लिए फ़ाइल का नाम होता है bin word dot E X E. Clear. So ये मैंने प्रीवियस लेक्चर में भी आपके साथ डिस्कस किया था। आप स्टार्ट में जाएंगे, आप या तो रन लिख दो और रन कमांड को अगर डायरेक्ट ओपन करना हो तो आप कंट्रोल प्लस are भी कर सकते हैं। क्लियर। या तो आप डायरेक्ट रन लिखो, सो वैसे भी रन कमांड प्रोड जो है वहाँ पे रन हो जाता है। क्लियर। अब यहाँ पे देखिए, अगर आप सिमिलर अगर आप एम एस वर्ड की फ़ाइल को ओपन करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे बिन वर्ड भी लिख सकते हैं और bin word dot E X E भी लिख सकते हैं। जैसे ही आप लिखेंगे एम एस वर्ड जो है वो ओपन हो जाता है। सिमिलर वैसे ही अगर आपने एक्सेल ओपन करना हो, सो एक्सेल ओपन करने के लिए भी आप क्या करते हैं, एक्सेल लिखते हैं और डॉट ई एक्स ई लिखा जाए तो डायरेक्ट आप उस फाइल को ओपन कर सकते हैं, एक्सेल की फ़ाइल को। क्लियर जी। और अब बात कर रहे हैं हम एम एस वर्ड की, सॉरी power point की। तो power point ओपन करने के लिए आपको अगेन क्या करना है, यहाँ पे रन में आइए आप और रन लिखो। जैसे ही आप यहाँ पे लिखेंगे तो आपको पावर पी एन टी लिखना है। क्लियर। या तो आप पावर पी एन टी लिखो या फिर आप power P N T dot E X E लिखेंगे तो डायरेक्ट आपका power point जो है वो ओपन हो जाता है। सिमिलर ऐसे। सो ऐसे आप power point को जो है वो ओपन कर सकते हैं। एक वे तो power point ओपन करने का ये है, और जो दूसरा वे है वो power point ओपन करने का वे ये है कि आप ऑल प्रोग्राम्स में क्लिक करो। ऑल प्रोग्राम्स में क्लिक करने के बाद माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस, और माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस के बाद आपने यहाँ पे Microsoft Office power point 2007 जो है वो सिलेक्ट करना है। अब हम जो यहाँ पे काम कर रहे हैं, मैं यहाँ पे काम कर रहा हूँ M S power point 2007। Clear. अगर आप 2003 यूज़ कर रहे हैं तब भी सिस्टम जो है वो यही रहता है, बट फाइल्स के एक्सटेंशंस और ऑप्शंस जो हैं वो चेंज हो जाते हैं। जैसे यहाँ पे रिबन की हेल्प से जो है वो हमारे पास ऑप्शंस अवेलेबल होती हैं। 2003 में जो है वो रिबन का कंसेप्ट नहीं है। रिबन बेसिकली क्या होता है, ये ऑफिस बटन आपको जो दिख रहा है इसको कन्वर्ट कर दिया है 2003 में ऑफिस बटन के साथ, और ये प्रीवियस वहाँ पे जो 2003 है तो वहाँ पे इसकी जगह पे फाइल ऑप्शन जो है वो आती है। वहाँ पे new, open, save, save as आप कर सकते हैं, प्रिंट की ऑप्शन है, प्रिंट प्रीव्यू है, सिमिलर प्रीपेयर है, सेंड, पब्लिश, ये सारी ऑप्शंस जो हैं वो आपको ऑफिस बटन में दे दी हैं। सो रिबन जो है वो तीन पार्ट्स का होता है। एक हमारा ऑफिस बटन है, ऑफिस बटन के बाद जो हमारी मेन्यू बार की ऑप्शन है ये है, क्लियर। सो ये मेन्यू बार कितने मेन्यू बार हैं ये भी आपने ध्यान रखना है कि power point में कितने मेन्यू बार भी बोलते हैं और मेन्यू टैब मेन्यू टैब भी बोला जाता है। कितने मेन्यू टैब जो है वो power point में प्रेजेंट होते हैं 2007 के केस में। तो एक home, insert, design, animation, slide show, review and view. So total कितने हो गए ये सेवन, क्लियर। किस टैब के अंडर क्या क्या ऑप्शंस आती हैं वो भी आपने ध्यान रखना है, कैसे इनको डिवाइड किया जाता है। सिमिलर वैसे ही जैसे मैंने एम एस वर्ड और एक्सेल में आपको पढ़ाया है कि सबसे पहले होम टैब है तो होम टैब में कौन कौन सी ऑप्शंस अवेलेबल हैं। देखिए क्लिप बोर्ड में क्या है आपके पास, कई बार ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि फॉर्मेट पेंटर की ऑप्शन जो है होम टैब के अंडर किस पोर्शन में अवेलेबल होती है, क्लियर क्लियर, या फिर किस डिवीज़न में अवेलेबल होती है होम टैब के अंदर, तो ये आपने ध्यान रखना है क्लिप बोर्ड। तो क्लियर। सिमिलर ऐसे ही आप चेक करिए कि होम टैब के कितने डिवीज़न्स जो हैं वो अवेलेबल हैं, जैसे क्लिप बोर्ड है, then next slides है, नेक्स्ट फॉन्ट है, नेक्स्ट पैराग्राफ है, नेक्स्ट ड्राइंग है, नेक्स्ट एडिट है। देखिए अगर आप यहाँ पे एरो पे क्लिक करते हैं तो ये काम जो है वो करते हैं, अगर आप यहाँ पे कुछ लिखेंगे तो। सिमिलर वैसे ही नेक्स्ट आप जब इंसर्ट में जाएंगे तो इंसर्ट में देखिए टेबल्स में डिवाइड किया है। नेक्स्ट है इलिस्ट्रेशन, ये कहीं पे कमीशन के पेपर में पूछा भी था कि शेप्स की ऑप्शन जो है वो इंसर्ट टैब के अंदर किस डिवीज़न में प्रेजेंट होती है, तो वो इलिस्ट्रेशंस में प्रेजेंट होती है, ये भी आपने ध्यान रखना है। बाकी इंसर्ट के कितने ऑप्शंस हैं, आगे लिंक है, टेक्स्ट है, मीडिया है। डिज़ाइन में देखिए आप पेज सेटअप की ऑप्शन है, थीम्स हैं और बैकग्राउंड है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि डिज़ाइन टैब जो है वो सिर्फ थ्री पोर्शंस में डिवाइड किया हुआ है। एनिमेशन की अगर हम बात करें तो एनिमेशन जो है यहाँ पे एनिमेशन के भी थ्री ऑप्शंस हैं, one is preview, animation and बाकी जो है वो ट्रांजिशन टू this slide है। स्लाइड शो की अगर बात करें तो वहाँ पे स्लाइड शो को फर्दर डिवाइड किया गया है, स्टार्ट स्लाइड शो में सेटअप है और मॉनिटर्स हैं। Next tab that is review, तो आपने ध्यान रखना है स्पेल चेकर जिसकी शॉर्टकट की F7 होती है, रिसर्च है, थ्रेजरर है, ठीक है, जो एनोनियम सॉरी आपके जैसे एंटोनियम और सिनोनियम अगर आपने किसी वर्ड के देखने हो, कोई जैसे टफ वर्ड हो उसकी जगह पे आप कोई सिंपल वर्ड यूज़ करना चाहते हैं, सो इन सच केस आप जो है वो थ्रेजरर जो है वो आप यूज़ कर सकते हैं, क्लियर। बाकी देखिए आप प्रूफिंग, प्रूफिंग के अंडर जो है वो स्पेलिंग और रिसर्च और थ्रेसरर, बाकी ट्रांसलेट लैंग्वेज, ये ऑप्शंस आती हैं। So review is further divided into three portions, proofing, comments and protect presentation. अगर आप यहाँ पे पासवर्ड प्रोटेक्टेड इस प्रेजेंटेशन को बनाना चाहते हैं तो क्लियर। दूसरा केस जो है that is last वाला जो है tab, that is view tab. अब व्यू टैब में यहाँ पे देखिए काफ़ी सारा कंटेंट है, जितने भी व्यूज़ अवेलेबल हैं स्लाइड शो को व्यू करने के लिए वो सारे यहाँ पे अवेलेबल हैं। देखिए नॉर्मल है, स्लाइड सॉर्टर है, नोट्स पेज हैं, स्लाइड शो है, next slide master, hand out master, notes master. कई बार यहाँ से ये भी क्वेश्चन आ जाता है कि बॉटम में जो ये देखिए कितने स्लाइड शो की ऑप्शंस जो हैं वो अवेलेबल हैं, तो यहाँ पे थ्री ऑप्शंस अवेलेबल होती हैं। One is normal, second one is slide sorter and third one is जो नॉर्मल स्लाइड शो होता है। सो स्लाइड शो स्टार्ट करने के लिए जो शॉर्टकट कमांड यूज़ करते हैं हम वो एफ फाइव यूज़ करते हैं। बाकी ये सारी चीज़ें अभी मैं आपके साथ डिस्कस करता हूँ। क्लियर। सो व्यू टैब जो है वो फर्दर डिवाइड है प्रेजेंटेशन व्यू में, शो एंड हाइड में, then next is zoom. अब जूम जूम की अगर बात करें तो आपने ये ध्यान रखना है कि M S power point two zero zero seven अगर आप यूज़ कर रहे हैं तो वहाँ पे मिनिमम जूम जो है वो टेन परसेंट अवेलेबल होता है और मैक्सिमम जूम जो है वो फोर हंड्रेड अवेलेबल है, फोर हंड्रेड परसेंट जो है वो अवेलेबल होता है। ये अगर आपने चेक करना हो तो आप चेक भी कर सकते हैं। ये देखिए कॉर्नर में, तो आपने इसको मिनिमाइज़ किया, सबसे मिनिमम जूम जो वो टेन परसेंट का अवेलेबल है, जो मैक्सिमम जूम आप देखेंगे तो फोर हंड्रेड का अवेलेबल होता है। सो power point और एक्सेल में जूम जो है वो मिनिमम और मैक्सिमम सेम होते हैं, बट अगर आप एम एस वर्ड की बात करें तो वहाँ पे मिनिमम जूम जो है वो टेन परसेंट अवेलेबल है और मैक्सिमम जूम जो है फाइव हंड्रेड परसेंट अवेलेबल होता है। कई बार ये क्वेश्चन भी जो है वो पेपर में पूछा जा सकता है। क्लियर। सो व्यू से रिलेटेड ये सारी ऑप्शंस हैं, ये आपने ध्यान रखनी है। आ, बाकी मैक्रोज हमने एम एस वर्ड में भी पढ़े हैं, आ, हमने एक्सेल में भी पढ़े हैं और power point में भी पढ़ेंगे। सो मैक्रोज का वही काम होता है जो हमने एम एस वर्ड में किया था या एक्सेल में किया था, just to record the steps कि किस कुछ स्टेप्स हैं, टेन स्टेप्स हैं, वो टेन स्टेप्स आपको बार बार रिपीट करने पड़ रहे हैं। सो फॉर that purpose आप क्या करते हैं, एक मैक्रो बना लो, सो that next time जब वो टेन स्टेप्स आपको यूज़ करने हो तो आप मैक्रो को हिट करेंगे। उसके लिए आपको एक शॉर्टकट की असाइन करनी पड़ती है। प्रीवियस लेक्चर्स में मैंने एम एस वर्ड और एक्सेल में आपको ये चीज़ करके भी दिखाई थी, सो वहाँ से आप जो है उसको पढ़ लेते हैं। बाकी काम मैक्रोज का हर जगह जो है सेम रहता है। Clear ji. So this is a brief introduction of PowerPoint. इसके बाद नेक्स्ट चलते हैं power point के बारे में जो हम डिस्कस करते हैं। देखिए फर्स्ट स्लाइड, एक तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जब भी आप कोई नई स्लाइड एंटर करते हैं, ये मैं आपको बताता हूँ, तो नई स्लाइड एंटर करने के लिए आप क्या करेंगे, या तो आप होम में एंटर करेंगे, होम ऑप्शन में जाएंगे आप, ठीक, यहाँ से आपको जो है वो न्यू स्लाइड की ऑप्शन मिलती है, तो आप न्यू स्लाइड ऑप्शन जो है वो चूज़ कर सकते हैं if you want to enter new slide. अब न्यू स्लाइड जैसे ही आप एंटर करेंगे तो यहाँ से एक क्वेश्चन ये बनता है कि दो क्वेश्चंस बनेंगे आपको। एक तो शॉर्टकट की क्या होती है न्यू स्लाइड की, तो न्यू स्लाइड के लिए आपने शॉर्टकट की ध्यान रखनी है, मैं रिपीट कर रहा हूँ, न्यू स्लाइड के लिए आपने शॉर्टकट की ध्यान रखनी है control plus M, M for monkey, ये शॉर्टकट की होती है न्यू स्लाइड के लिए।
क्लियर। तो कई बार कंफ्यूजन होता है कि कंट्रोल प्लस एन, तो कंट्रोल प्लस एन नहीं है, कंट्रोल प्लस एन क्या होगा, वो नया एक प्रेजेंटेशन जो है वो स्टार्ट कर देगा। अगर आप देखना चाहते हैं तो ये देखिए, जैसे ही मैं कंट्रोल प्लस एन हिट करूँगा ये नया प्रेजेंटेशन जो है वो स्टार्ट कर देगा, और जैसे ही मैं कंट्रोल प्लस एम एंटर करूँगा ये एक नई स्लाइड जो है वो यहाँ पे एंटर कर देगा। सो न्यू स्लाइड एंटर करने के लिए शॉर्टकट कमांड क्या होती है, कंट्रोल एम। दूसरा यहाँ से क्वेश्चन ये आ सकता है कि कितने आउटलाइंस जो हैं वो अवेलेबल होते हैं अगर आपने किसी स्लाइड को एंटर करना है। So by default title slide जो है वो अवेलेबल होती है आपके पास, बाकी टाइटल एंड कंटेंट भी है, सेक्शन हेडर भी है, टू कंटेंट्स को कंपेयर करना हो तो वो भी आपके पास है, कंपैरिजन करना हो टू वैल्यूज़ का तो वो भी आप कर सकते हैं, सिर्फ टाइटल आपने देना है तो वो भी आप प्रेजेंटेशन में शो कर सकते हैं। सो ये चीज़ बताने का ऑब्जेक्टिव ये है कि टोटल आपके पास कितने layouts of a slide present होते हैं 2007 में, तो वो वहाँ पर कितने प्रेजेंट होते हैं ध्यान रखना है, टोटल 9 है। और बाई डिफ़ॉल्ट जो है वो कौन सा स्टार्ट होता है जब भी आप नया प्रेजेंटेशन स्टार्ट करते हैं, so it is title slide. So by default कौन सा प्रेजेंट होता है आपने ध्यान रखना है, टाइटल स्लाइड। और कितने लेआउट्स हैं, इनको बेसिकली हम लेआउट्स बोलते हैं। अब देखिए, अगर मान लीजिए मुझे लगता है कि किसी चीज़ का मैंने कंपैरिजन करना है, सो कंपैरिजन करने के लिए मैं क्या करूँगा कि ये वाला लेआउट लूँगा, क्योंकि कंपैरिजन आप कैसे करते हैं, एक एक वैल्यू यहाँ लिख देंगे, दूसरी यहाँ लिख देंगे, उससे रिलेटेड कंपैरिजन जो है वो हम यहाँ पे करेंगे। सो ये सारा कंपैरिजन जो है वो एक सिंपल लेआउट में आप नहीं कर सकते। देखिए टाइटल अगर ऐसा करते हैं तो यहाँ पे हम टाइटल देंगे, उसकी डिस्क्रिप्शन जो है वो यहाँ पे एक्सप्लेन कर देंगे कि मेन टॉपिक हमने यहाँ पे लिख दिया, उसका हेडिंग, इसको आप जो है वो ऊपर नीचे यहाँ पे कर सकते हैं। दूसरा तो मेनली एक मैंने आपको बताया कंट्रोल प्लस एम, दूसरा आपको बताया टोटल लेआउट्स कितने प्रेजेंट हैं, 9। सो अपनी नीड के अकॉर्डिंग आप लेआउट जो है वो चेंज कर सकते हैं। तीसरा जो क्वेश्चन यहाँ पे आता है वो क्वेश्चन ये है कि अगर मान लीजिए आपने power point में कुछ लिखना है तो आपको लेआउट्स में से किसी फॉर्मेट को चूज़ करना ही पड़ेगा। आप डायरेक्ट, मैं अगर चाहूँ मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ कुछ ना कुछ, मैं अगर चाहूँ तो यहाँ पे लिख सकता हूँ, बॉक्सेस के अंदर ही आपको लिखना पड़ता है। अगर मैं यहाँ पे चाहूँ कुछ लिखना तो यहाँ पे मैं नहीं लिख सकता, और अगर लिखना ही है तो मैं इंसर्ट में जाके फिर मुझे क्या करना पड़ेगा, टेक्स्ट बॉक्स को ड्रॉ करना पड़ेगा, तब मैं जो है वो वहाँ पर लिख सकता हूँ। क्लियर। सो ये सारी चीज़ें जो है वो आपने ध्यान रखनी है कि कई बार ये क्वेश्चन पूछा भी जाता है कि अगर आपने एम एस power point में कुछ लिखना है तो लिखने के लिए आप क्या आप डायरेक्टली लिख सकते हैं, तो डायरेक्टली आप वहाँ पे कुछ नहीं लिख सकते। जैसे एम एस वर्ड है, जैसे ही ओपन किया आप डायरेक्टली वहाँ पे लिखिए, बट यहाँ पे आप डायरेक्ट नहीं लिख पाएंगे। उसका रीज़न मैंने आपको बता दिया, you have to choose some layout. और जो कितने लेआउट्स प्रेजेंट है, टोटल 9 लेआउट्स प्रेजेंट हैं, इनमें से कोई भी आप एक चूज़ करिए और फिर आप अपने अकॉर्डिंग जो है वो लिख सकते हैं।
क्लियर जी। अब देखिए power point ट्यूटोरियल में मैं जो अभी आपको मेन चीज़ बताऊंगा वो ये है, एक तो मैंने आप आपके साथ डिस्कस कर लिया कि command to open power point, power point को अगर आपने ओपन करना हो तो कौन सी कमांड यूज़ करते हैं हम, पावर पी एन टी लिखते हैं और डॉट ई एक्स सी लगाना है तो लगाओ, अदरवाइज़ नहीं भी लगाएंगे तब भी डायरेक्ट power point आप ओपन कर सकते हैं with the help of run command. Use to create presentations, power point का क्यों यूज़ करते हैं प्रेजेंटेशन क्रिएट करने के लिए, एम एस वर्ड का क्यों यूज़ करते हैं डॉक्यूमेंट्स क्रिएट करने के लिए, एक्सेल का क्यों यूज़ करते हैं स्प्रेडशीट क्रिएट करने के लिए या वर्कशीट क्रिएट करने के लिए, जहाँ पे हम कैलकुलेशंस जो हैं वो मेनली करते हैं। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से बनता है वो ये है कि फ़ाइल एक्सटेंशंस आपने ध्यान रखने हैं। फ़ाइल एक्सटेंशन अगर टू ज़ीरो ज़ीरो थ्री आप यूज़ कर रहे हैं, जो कि अब आउटडेटेड हो गया, कोई भी इसको यूज़ नहीं करता है, कहीं पे भी गवर्नमेंट सेक्टर में इसको कहीं पे भी यूज़ नहीं किया जाता है इस वर्जन को, बट डॉट पी पी टी जो है वो इसका एक्सटेंशन होता है power point, आपने ध्यान रखना है। नेक्स्ट 2007 अगर आप यूज़ कर रहे हैं और इससे हाईएस्ट जो भी वर्जन आप यूज़ करते हैं power point का या एम एस ऑफिस का, वहाँ पे सारी फाइल्स का एक्सटेंशन जो है वो क्या रहता है, dot P P T E X रहता है। क्लियर। जैसे फॉर एग्जांपल कुछ क्वेश्चन डिस्कस करता हूँ मैं आपके साथ, जैसे यहाँ पे पूछा है which tab is not available on the left panel which you open a presentation. जैसे ही आप प्रेजेंटेशन स्टार्ट करते हैं तो लेफ्ट पैन, लेफ्ट जो पैनल है वहाँ पे कौन सी ऑप्शन प्रेजेंट नहीं होती है, तो यहाँ पे नोट्स की ऑप्शन जो वो प्रेजेंट नहीं है। देखिए ये लेफ्ट साइड ओपन हो रहा है तो यहाँ पे एक स्लाइड की ऑप्शन है और एक आउटलाइन की ऑप्शन है। क्लियर। सो आउटलाइन में आपने ये ध्यान रखना है, आउटलाइन में सिर्फ आपको टेक्स्ट दिखता है, बाकी आपको कुछ भी नहीं दिखेगा। जिस स्लाइड का आप जो कंटेंट लिखेंगे, क्लियर, जो वर्ड्स आपने लिखे होंगे, जो टेक्स्ट आपने लिखा होगा, आउटलाइन में सिर्फ आपको वही दिखता है। सो ये भी क्वेश्चन जो है वो पूछा जा सकता है कि आउटलाइन में क्या आप ग्राफिक्स देख सकते हैं, कि आप एनिमेशन देख सकते हैं, जो डिज़ाइन आपने इंप्लीमेंट किया है क्या आप उसको देख सकते हैं, तो वो सारी चीज़ें आप वहाँ पे नहीं देख सकते। तो ये ध्यान रखना है, जो लेफ्ट साइड में ओपन होता है वहाँ पे हम स्लाइड्स और आउटलाइन लिखते हैं, स्लाइड्स और आउटलाइन की ही ऑप्शन होती है, बाकी कोई भी ऑप्शन अवेलेबल नहीं है हमारे पास। क्लियर जी। अब देखिए ये बाकी जितनी भी ऑप्शंस हैं, ये काफ़ी सारी ऑप्शंस हमने प्रीवियस भी डिस्कस की हैं। फॉर्मेट पेंटर का आप सबको पता है, एक्सेल में भी पढ़ा है, एम एस वर्ड में भी पढ़ा है इसको, ठीक है। जो नई चीज़ होगी वही मैं आपको आपके साथ यहाँ पे डिस्कस करूँगा, बाकी जब आप प्रैक्टिस करेंगे अगर कोई क्वेरी रहती है तो आप मेरे साथ पूछ सकते हैं। इंसर्ट टैब में जाएंगे, सिमिलर वही काम है इंसर्ट टैब का जो एम एस वर्ड में या फिर एक्सेल में होता है, सारी ऑप्शंस वही हैं, सिर्फ आपने ये ज़रूर ध्यान रखना है कि कौन सी ऑप्शन जो है वो कहाँ पे प्रेजेंट है। डिज़ाइन में आप जाएंगे तो डिज़ाइन में थोड़ा सा यहाँ पे चेंजेस है, एक पेज सेटअप की ऑप्शन है। पेज सेटअप में आप सिर्फ ये डिसाइड करेंगे पोर्ट्रेट है, लैंडस्केप है, स्लाइड ओरिएंटेशंस में आपके पास फिर से पोर्ट्रेट एंड लैंडस्केप की ऑप्शंस जो हैं वो अवेलेबल होती हैं। These are the themes, कोई भी आप एक थीम जो है वो चूज़ कर सकते हैं, सो वो ऑटोमेटिकली जो है वो हर जगह अपीयर हो जाती हैं। अब देखिए ये स्लाइड्स में हमने थीम अप्लाई की, बट जब आप आउटलाइन पे क्लिक करेंगे तो वो वहाँ पे शो नहीं होता है। वहाँ पे सिर्फ आउटलाइन में आपने ध्यान रखना है, आप सिर्फ टेक्स्ट ही देख सकते हैं जो लिखा है आपने, बाकी आपको कुछ भी वहाँ पे व्यू नहीं होगा। बाकी बैकग्राउंड स्टाइल्स हैं वो आप इम्प्लीमेंट करना चाहते हैं तो आप इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। कलर आप डिफरेंट चूज़ करना चाहते हैं तो वो भी आपके पास ऑप्शंस यहाँ पे अवेलेबल हैं। एनिमेशन, एनिमेशन के केस में सिर्फ हम इतना सा पढ़ते हैं कि कौन सा टेक्स्ट, टेक्स्ट से रिलेटेड अगर आपने कोई मूवमेंट अप्लाई करनी है टेक्स्ट पर तो वो जो है वो आप एनिमेशन के साथ अप्लाई करते हैं। जैसे अगर मैं मान लीजिए यहाँ पे ये लगाता हूँ तो ऐसे करके आपका प्रेजेंटेशन जो है वो स्टार्ट होगा। यहाँ पे भी सेम ऐसे कर देते हैं तो ये ऑटोमेटिकली हो जाएगा। सारी स्लाइड्स पर एक ही आपने एनिमेशन अप्लाई कर देना है तो आप अप्लाई टू ऑल कर दो ऑटोमेटिकली। अब देखिए F5 करूँगा तो ये आपका प्रेजेंटेशन जो है वो स्टार्ट हो गया ऐसे करके। सो कोई भी एक ऑप्शन जो है वो आप चूज़ कर सकते हैं। और प्रेजेंटेशन को क्लोज़ करना है तो आप एस्केप प्रेस करेंगे तो आपका प्रेजेंटेशन जो है वो क्लोज़ हो जाएगा, जिसको हम स्लाइड शो बोलते हैं। ठीक है जी। नेक्स्ट यहाँ पे कई बार ये क्वेश्चन आ जाता है कि what is transition. तो ट्रांजिशन आपने ये ध्यान रखना है कि एक स्लाइड से जब आप दूसरी स्लाइड पर जाते हैं तो उसके बीच का जो गैप है कि एक स्लाइड और दूसरी स्लाइड के बीच में क्या शो हो रहा है, so this is known as transition. जैसे ही मैं यहाँ पे देखिए फिर से आपका स्लाइड शो स्टार्ट करता हूँ, जैसे मैंने स्लाइड शो किया ये ट्रांजिशन नहीं है। ट्रांजिशन जैसे ही मैं नेक्स्ट एंटर करूँगा तो ये ट्रांजिशन है, मतलब कि फर्स्ट स्लाइड या फिर जो नेक्स्ट स्लाइड आ रही है सेकंड स्लाइड, उसके बीच में क्या चेंजेस हो रहे हैं, कितना टाइम फर्स्ट स्लाइड के बाद दूसरी स्लाइड जो है वो शो होने में ले रही है, इस चीज़ को हम क्या बोलते हैं, ट्रांजिशन स्पीड। और एक स्लाइड से दूसरी स्लाइड में आप जा रहे हैं तो क्या आप कोई साउंड जो है वो शो कर रहे हैं या फिर कोई साउंड जो बैकग्राउंड में प्ले हो रही है एक स्लाइड से दूसरी स्लाइड पे जंप करने के लिए। So this all is decided by transition sound and transition speed. Transition speed ये होती है फास्ट कर देंगे तो एकदम स्लाइड शो, अगर आप स्लो कर देंगे तो थोड़ा सा जो है वो टाइम लगता है। आप देख सकते हैं F5 किया मैंने, जैसे ही मैं एंटर प्रेस करूँगा थोड़ी देर के बाद जो है वो आपके पास स्लाइड शो हो रही है नेक्स्ट। क्लियर। तो थोड़ा सा टाइम जो है वो ज़्यादा लगता है। अब आप फिर से एस्केप प्रेस कर दो तो आपका स्लाइड शो जो है वो क्लोज़ हो जाएगा। क्लियर। बाकी ये सारी एडवांस स्लाइड्स की सेटिंग भी अगर आप करना चाहते हैं, माउस के क्लिक पर आप चेंज करना चाहते हैं तो उसके अकॉर्डिंग भी हो जाएगा। नेक्स्ट ऑप्शन जो अवेलेबल है हमारे पास दैट is slide show. तो स्लाइड शो में देखिए आप बिगिनिंग से अगर स्लाइड शो स्टार्ट करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे क्लिक कर दो। आप किसी पर्टिकुलर स्लाइड से करना चाहते हैं तो वहाँ से भी कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए कि अगर आपकी प्रेजेंटेशन में टोटल नंबर ऑफ स्लाइड्स जो हैं वो टेन है और जैसे ही आप एफ फाइव प्रेस करेंगे तो वो बाई डिफ़ॉल्ट फर्स्ट से ही स्टार्ट करता है। बट अगर आप कहीं करंट पोजीशन से स्टार्ट करना चाहते हैं, किसी करंट थर्ड स्लाइड से या फोर्थ स्लाइड से अपना प्रेजेंटेशन स्टार्ट करना चाहते हैं तो आप वो भी कर सकते हैं। कस्टम स्लाइड शो की ऑप्शन भी आपके पास अवेलेबल है, इसमें आप अपने अकॉर्डिंग जो है वो स्लाइड्स नंबर्स को शो कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए मैं यहाँ पे इसको फर्स्ट कर देता हूँ, फिर इसको सेकंड कर दूंगा, उसके अकॉर्डिंग ऐड करते चलो, आप अपने अकॉर्डिंग जो है वो स्लाइड्स की पोजीशंस जो है वो सेट कर सकते हैं।
ये सारी ऑप्शंस जो है वो कस्टम स्लाइड शो में अवेलेबल होती हैं आपके पास। यहाँ से जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो ये है कि आपको कई बार ये पूछ लेते हैं कि व्हाट इज़ रिहर्स टाइमिंग. तो रिहर्स टाइमिंग बेसिकली क्या होती हैं कि एक जब आप प्रेजेंटेशन स्टार्ट करते हैं तो एक स्लाइड को एक्सप्लेन करने के लिए आप कितना टाइम, कई बार होता है ना कि हम सिर्फ ये फिक्स करते हैं कि फर्स्ट स्लाइड हमने स्टार्ट की, सो इस स्लाइड को मैंने सिर्फ एक मिनट जो है या तीस सेकेंड जो है वो एक्सप्लेन करने के लिए देने हैं। जैसे ही थर्टी सेकेंड्स हो जाएंगे सो मैं नेक्स्ट स्लाइड पर जो है वो मूव कर जाऊंगा। क्लियर। सो ऐसी चीज़ें अगर आपने करनी हो सो उस पर्पज़ के लिए हम रिहर्स टाइमिंग जो है वो यूज़ करते हैं। अगर आपने चेक करना हो तो ये देखिए यहाँ पे ये टाइमिंग आ रही है। अब जब मैं इसका प्रेजेंटेशन, मान लीजिए इसका प्रेजेंटेशन मैं शो कर रहा हूँ लोगों को या किसी को मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ कुछ चीज़, तो जैसे ही थर्टी सेकंड्स हो जाएंगे मैं इस चीज़ को जो है वो यहाँ से मेरे लिए हिंट हो जाएगा कि थर्टी सेकंड्स हो चुके हैं, अब मुझे जो है वो नेक्स्ट स्लाइड में जाना है। क्योंकि प्रेजेंटेशंस बेसिकली क्या होते हैं कि आपके पास मेन मेन पॉइंट्स होते हैं, बाकी एक्सप्लेन जो है वो आपको खुद करना होता है सभी को। क्लियर। इससे रिलेटेड ये रिकॉर्डिंग टाइम अगर आप बाकी स्लाइड्स में भी इंप्लीमेंट करना चाहते हैं तो वो आप कर सकते हैं, उसके अकॉर्डिंग वो सारा काम जो है वो हो जाता है। क्लियर। सो ये है रिकॉर्डिंग नरेशन क्या है कि जो मैं बोल रहा हूँ उसको भी अगर आप रिकॉर्ड करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। फॉर that purpose आपको स्लाइड शो में रिकॉर्ड नरेशन की ऑप्शन आती है, ओके करना है। बस आपके पास एक माइक्रोफोन जो है वो अवेलेबल होना चाहिए। जैसे मैं ये बोल रहा हूँ यहाँ पे तो इसकी रिकॉर्डिंग हो रही है और ये जब भी आप प्ले करेंगे तो ये ऑटोमेटिकली आप मेरी जो वॉइस है वो भी आपके प्रेजेंटेशन के साथ जो रिकॉर्ड हो जाएगी उस पर्टिकुलर स्लाइड के साथ। ठीक, ये देखिए ये पूछ रहा है यहाँ पे बोल रहा है हमें the narrations have been saved with each slide individually, do you want to save the slide timing as well. तो अगर आप सेव कर देते हैं तो प्रेज जो हमारी उसकी ऑडियो एक्सप्लेनेशन जो है वो ऑटोमेटिकली जो सेव हो जाएगी। क्लियर, ये सारी चीज़ें हैं। नेक्स्ट है रिव्यू। रिव्यू में मैंने आपको बताया स्पेलिंग, रिसर्च या फिर थ्रेजरर की ऑप्शन जो है वो अवेलेबल होती है। किसी वर्ड से रिलेटेड अगर आप चेक करना चाहते हैं, जैसे ये कमांड है, कमांड से रिलेटेड मैं थ्रेजरर में जाता हूँ तो इससे जो सिंपल वर्ड्स होंगे रिलेटेड टू कमांड वो शो हो जाएंगे, जिनको हम एंटोनियम या सिनोनियम बोलते हैं। ठीक है जी। So spelling, research and thesaurus ये इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो आपको पूछी जा सकती हैं। प्रोटेक्ट करने के लिए आपके पास है कंटेंट। अगर आप शीट अपनी power point प्रेजेंटेशन को पासवर्ड प्रोटेक्टेड बनाना चाहते हैं सो आप यहाँ पे क्लिक करेंगे। व्यू में नेक्स्ट ऑप्शंस जो मैंने आपके साथ प्रीवियस भी डिस्कस की, मैक्रोज वगैरह वो सारा का सारा यहाँ पे अवेलेबल है। जूम मैंने आपको बता दिया, ठीक है। नेक्स्ट लास्ट ऑप्शन जो है वो फॉर्मेट की ऑप्शन है, one two three four five six. ये फॉर्मेट की ऑप्शन तभी आएगी जब आप किसी पर्टिकुलर टेक्स्ट को जो है वो क्लिक करेंगे, अगर नहीं करेंगे तो फॉर्मेट की ऑप्शन जो है वहाँ से चली जाती है। देखिए क्लियर जी? सो बाय डिफ़ॉल्ट जब भी आप प्रेजेंटेशन स्टार्ट करते हैं तो प्रेजेंटेशन जैसे ही आप स्टार्ट करेंगे कितने ऑप्शंस जो हैं वो वहाँ पे अवेलेबल होते हैं। अगर आप चेक करना चाहते हैं तो इसको मैंने सेव किया। सेव करने सेव करने के बाद सेव करने के बाद जैसे ही आप स्टार्ट करेंगे तो देखिए कितने मेन्यूज़ जो हैं वो ऑप्शन हो रहे हैं यहाँ पे। One two three four five six seven. Home है, इंसर्ट है, डिज़ाइन है, एनिमेशन है, स्लाइड शो है एंड रिव्यू और व्यू। तो टोटल कितने मेन्यू टैब यहाँ पे शो हो रहे हैं? One two three four five six seven. Seven options जो है वो यहाँ पे अवेलेबल हैं। One two three four five six seven options. Clear. एक यहाँ से दूसरी चीज़ ये है जो मैंने आपके साथ डिस्कस करनी है कि जैसे ही आप फाइल में जाएंगे तो प्रिंट प्रीव्यू में आप चेक कर सकते हैं। यहाँ से एक क्वेश्चन बनता है हैंड आउट्स का। तो हैंड आउट्स बेसिकली क्या होते हैं, जो आप प्रिंट आउट प्रेजेंटेशंस के देते हैं आ, किसी को पढ़ने के लिए, तो उनको हम हैंड आउट्स बोलते हैं। अब यहाँ पे देखिए ऑप्शंस क्या हैं। एक पेज पे एक स्लाइड अगर आप शो कर रहे हैं तो इसका मतलब हैंड आउट वन की ऑप्शन है वो वाली, ठीक है। Hand outs two slides पर पेज भी अवेलेबल होते हैं, hand outs three slides पर पेज भी अवेलेबल होते हैं, फोर भी हैं, सिक्स भी हैं, नाइन भी हैं। तो और नोट्स पेजेस करने हो तो आप ऐसे भी कर सकते हैं, क्लियर। उसमें बाय डिफ़ॉल्ट जो वो एक ही स्लाइड आपकी पर पेज आएगी। अगर हैंड आउट्स अब इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि hand out is related to presentations. So क्या क्या ऑप्शंस अवेलेबल हैं आपके पास कि एक पेज पे आप कितनी स्लाइड्स जो हैं वो शो कर सकते हैं। तो वन है, टू है, थ्री है, फोर है, फाइव की ऑप्शन अवेलेबल नहीं है, सिक्स की है और डायरेक्ट जो है वो नाइन की ऑप्शन अवेलेबल है। ऐसे ही हम कुछ क्वेश्चंस जो हैं वो और डिस्कस करेंगे। जैसे कि फॉर एग्जांपल ये कंसीडर करो, what is the maximum zoom present in power point. तो पावर पॉइंट में मैक्सिमम जूम कितना प्रेजेंट होता है, फोर हंड्रेड है। तो ऐसे ऐसे क्वेश्चन जो है वो और बनते हैं। How can we stop a slide show, press escape press करेंगे तो आपका स्लाइड शो जो वो क्लोज हो जाएगा। अब जैसे यहाँ पे ये क्वेश्चन पूछा है, the spelling dialog box can be involve by choosing spelling from. तो ये जो क्वेश्चन पूछा हुआ है यहाँ पे ऑप्शन टू डी दी है, that is tools. But tools की ऑप्शन जो है वो कहाँ पे आती थी, अगर आप M S Word M S power point two zero three use कर रहे हैं तो तो टू आपको जो क्वेश्चंस आएंगे वो 2003 से रिलेटेड नहीं आएंगे, आपको जो क्वेश्चंस आएंगे वो 2007 से रिलेटेड आएंगे, ये आपने ध्यान रखना है। तो देखिए जैसे क्वेश्चन है, which tab is not available on the left pane. तो लेफ्ट पैन में सिर्फ स्लाइड्स और आउटलाइन प्रेजेंट होते हैं, नोट्स वाली ऑप्शन यहाँ पे अवेलेबल नहीं है, वो प्रिंट प्रीव्यू में प्रेजेंट होती है। नेक्स्ट स्लाइड की बात करें तो ये क्वेश्चन है, which of the following section does not exist in the slide layout. Slide layout में कौन सी ऑप्शन जो है वो अवेलेबल नहीं होती है। तो लिस्ट की ऑप्शन जो है वो वहाँ पे अवेलेबल नहीं है। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following statement is not true. इनमें से कौन सी स्टेटमेंट जो वो ट्रू नहीं है। You can type text directly into a PowerPoint slide but typing in a text box is more convenient. ठीक है, so you can view a PowerPoint slide. तो इसमें जो है वो ये ए ऑप्शन जो है वो रॉन्ग है, वो इसलिए क्योंकि आप डायरेक्टली टेक्स्ट जो है वो यहाँ पे नहीं लिख सकते हैं। ठीक है, सो ये सारे केसेस हैं, तो इनको आपने पढ़ना है और इनसे रिलेटेड मैं MCQs जो है वो ग्रुप पे शेयर करूँगा, सो आप वहाँ पे जो है वो और प्रैक्टिस कर सकते हैं। Till then, thank you.